मौसम की बात करें तो पिछले चार पाँच दिनों से देश के अलग अलग राज्यों में बारिश का दौर है। हल्की सी मध्यम बारिश हो रही है। कहीं कहीं पर हल्की सी ओलावृष्टि देखने को मिली तो वहीं पंजाब के कई क्षेत्र में भारी ओलावृष्टि की खबरें सामने आईं, जिससे फसलों को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। अगर हम बात करें आज यानी कि 5 फरवरी और 6 फरवरी के मौसम की, तो इस वीडियो में पूरे डिटेल से मौसम की आपको बिल्कुल सटीक जानकारी मिलेगी आने वाले दो दिनों की। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें कि पिछले 24 घंटे में मौसम कैसा रहा, कहां पर बारिश हुई, तो पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश, उत्तरी राजस्थान में हल्की से मध्यम बारिश और गर्ज के साथ बौछारें पड़ी। दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, राजस्थान के शेष हल्की बारिश हुई, जिसमें उत्तरी मध्य प्रदेश में हल्की बारिश हुई। उड़ीसा के अलग अलग हिस्सों में बहुत घना कोहरा छाया रहा। बिहार के भी कुछ मध्यम बारिश रिकॉर्ड की गई पिछले 24 घंटे के दौरान। अगर बात करें आने वाले दो दिनों की, यानी कि 5 और 6 फरवरी को कहां पर कितनी बारिश होगी, कौन से राज्य में बारिश हो सकती है, तो अगले 24 घंटे की अगर हम बात करें तो अगले 24 घंटे के दौरान यानी कि 5 फरवरी को पश्चिमी हिमालय में हल्की से मध्यम बारिश और बर्फबारी एक साथ या दो स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है और इसके बाद इसमें काफ़ी कमी आ जाएगी, यानी कि 6 फरवरी को बारिश में कमी आएगी। उत्तर प्रदेश, पंजाब के कुछ हिस्सों में, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, उत्तरी मध्य प्रदेश और बिहार के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। 5 फरवरी को सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में हल्की बारिश और बर्फबारी की संभावना है। कल यानी कि 5 फरवरी को वहीं पूर्वी असम में हल्की बारिश होने की संभावना है। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली के अलग अलग हिस्सों में घना कोहरा छाया रहेगा। कोहरे की काफ़ी संभावना है। कल पूरे दिन विजिबिलिटी बिल्कुल ही कम रहेगी, घना कोहरा छा सकता है। पंजाब, हरियाणा और दिल्ली में, उड़ीसा और पूर्वोत्तर भारत के कुछ हिस्सों में घना कोहरा छाया सकता है। तो इस प्रकार से कल यानी कि 5 फरवरी को देश के ज़्यादातर राज्यों में जहां पर लगातार बारिश हो रही है, वहां पर बारिश की कंडीशन बनी रह सकती है। वहीं पर हल्की तो कहीं पर तेज बारिश होगी। तो अगर बात करें 6 फरवरी की, तो 6 फरवरी से मौसम साफ होना शुरू हो जाएगा। बादलवाई कहीं पर रह सकती है, लेकिन बारिश की संभावना काफ़ी कम हो जाएगी। 6 फरवरी से बारिश में कमी होती चली जाएगी और मौसम साफ होता चला जाएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना ताकि मौसम की बिल्कुल सटीक जानकारी उनको टाइम पर मिल सके। इस वीडियो में बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।